नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। गाइस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आज का दिन का जो पहला मैच खेला जाएगा Kca T20 Pink Challengers का। डिटेल्स में आपको एनालिसिस मिलेगा इस वीडियो में, तो अगर आप अच्छे से ध्यान से देखोगे तो आप ना एक बेटर टीम खुद अपने से क्रिएट कर पाओगे। बट मैं क्या करूँगा, मैं करूँगा आपको हेल्प सिर्फ इस मैच का नहीं, सिर्फ इस सीरीज़ का नहीं, इसके बाद जो चलेगा ECC European cricket championship उनके कवरेजेस, अदर्स मैचेस के भी कवरेजेस मिलेंगे और एक्सचेंज ट्वेंटी टू एन कुबेरा की पिक्स मिलेंगे टेलीग्राम पे। तो आप जुड़ जाना टेलीग्राम अगर फ्यूचर में आपको अपडेट चाहिए तो। इसके लिए डिस्क्रिप्शन वाला लिंक यूज़ करो, इजी होगा, या फिर कमेंट सेक्शन में भी मिलेगा आपको ब्लू कलर का लिंक, जहाँ से इजीली आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो और चाहो तो सर्च कर सकते हो। मैं प्रेफर करूँगा डिस्क्रिप्शन वाला लिंक से यूज़ करो और ज्वाइन हो जाओ टेलीग्राम फॉर फ्यूचर अपडेट्स। इस मैच के एनालिसिस में आते हैं, नब्बे रन एवरेज स्कोर है, नब्बे से सौ। देखिए गाइस, बहुत अच्छे से अगर देखोगे जो सीनियर प्लेयर है ना, जैसे कुछ नाम शनि टी या फिर गाइस अलीना सुरेंद्रन हो गया या फिर जिप्सा जोसेफ हो गया, ये अगर खेल जाते हैं तो बात अलग है, अदरवाइज रन ज़्यादा बनते नहीं है, विकेट ज़्यादा गिरते हैं। तो पहले आपको विकेट कवर करना है, उसके बाद कुछ चुनिंदा बैट्समैन है जो रन बना रहे। क्लियर वेदर, क्लाउडी वेदर है, बट मुझे नहीं लगता बारिश होना चाहिए। अगर आता हूँ एनालिसिस में, आठ मैच खेला गया है इस टूर्नामेंट का, दो बार बैट फर्स्ट ने विन किया और छः बार चेजिंग टीम में। डेफिनेटली रन अगर कम बनता है तो चेजिंग में प्रेशर कम होता है। रूबी से अगर ध्यान दोगे, रूबी अब तक इस टूर्नामेंट में तीन खेलते हुए तीनों मैच हारा है। वहीं पे इनके ओपोनेंट अम्बेन ने ना तीन खेलते हुए सिर्फ एक मैच जीता है और दो मैच हारा है। कौन? अम्बेन। रूबी से अगर ध्यान दोगे गाइस, ओपनिंग जो कराएगा उनमें से अश्वथी बाबू मेरे हिसाब से डिसेंट रहेंगी, ज़्यादा कुछ बाकी ने किया नहीं है। और अश्वथी बाबू का बाबू का अगर स्कोर देखोगे छब्बीस एक इक्कीस, कोई बॉलर से अगर आप कंपेयर करोगे तो ये जितने पॉइंट देंगे उससे ज़्यादा कोई बॉलर पॉइंट देगा, तो पहले बॉलर फिर अश्वथी बाबू जी, ठीक है। अब जो इम्पोर्टेंट है Mohan Darsana, definitely bat ball दोनों से पॉइंट दे सकती है। जेम्स कीर्ति जनता नहीं बना रही है फिलहाल जेम्स कीर्ति को एस के एफ बट आप बना सकते हो, अच्छी विकेट टेकिंग नेक है इनके पास। सुरेंद्रन अलीना, देखो अलीना सुरेंद्रन ना थोड़े से बैटिंग ऑलराउंडर टाइप के है और वहीं पे जेम्स कीर्ति थोड़े से बॉलिंग ऑलराउंडर है, तो मेरा मानना है बॉलिंग ऑलराउंडर थोड़े से ज़्यादा बेटर है। विजय जोशिता बट टीम में रखना है मोहन दर्शना, जेम्स कीर्ति, सुरेंद्र अलीना, विजय जोशिता, तीनों चारों को रखना है। इन चारों के बीच ओवर्स भी डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं, रन भी बनाएंगे। उसके बाद हम लोग आएंगे वन साइडेड टीम में। वन साइडेड टीम में सेबेस्टियन बी भी आपकी टीम में होंगे क्योंकि तीन से चार ओवर ऑलमोस्ट हर मैच में। उसके बाद के के अपर्णा जैसे प्लेयर को ट्राई कर सकते हो। ओपनिंग बॉलिंग कौन है? विजय जोशिता, कीर्ति, दर्शना एम। डेथ में करेंगे कीर्ति, कीर्ति जोश, जोशिता और अलीना और दर्शना करते हुए दिखेंगे। तो डेथ में मतलब बॉल फर्स्ट, इनको अपनी टीम में जरूर रख के चल सकते हो आप।
ये इनका पास का रिकॉर्ड है, चाहो तो आपके अकॉर्डिंग यहाँ पे रिव्यू कर सकते हो। गाइस सेबेस्टियन बीबी लास्ट ईयर में छः रन एक विकेट, दो रन एक विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, तेरह रन जीरो विकेट, मतलब ये बॉलिंग बॉलिंग से अच्छा पॉइंट दे सकती है, ट्राई करना। अम्बे से ध्यान दो, हरिदास अच्छा बॉलिंग करा रही है और लास्ट मैच में ओपनिंग आया, बट ये बैटिंग से ज़्यादा पॉइंट देंगे नहीं, तो मेरे हिसाब से टीम में रखो, क्या अभी से मत बनाओ। सुनील अंशु इंपॉर्टेंट है, संजीवन सजना डिफॉल्ट कैप्टन है क्योंकि सीनियर स्टेट लेवल प्लेयर है। सौरभ्य बलान जनता इनको इग्नोर करेंगे, बट अगर आप चाहते हो वन साइडेड टीम तो इनको रख लेना क्योंकि आपको बॉलिंग से भी पॉइंट देंगी। गणेश दिव्या ने लास्ट मैच में तीन विकेट निकाला, उससे पहले तक ज़्यादा कुछ किया नहीं है, तो मैं इनको जस्ट एज प्लेयर अपनी टीम में रखूँगा। अजन्या टीपी बॉलिंग करा रही है, एक दो, फिर लास्ट मैच में फाइनली चार ओवर, तो अपनी टीम में रखना इंपॉर्टेंट है। वन साइडेड टीम में जोसेफ जिप्सा कमाल की पिक है, जरूर आप ट्राई कर सकते हो। Guys opening bowling S Haridas, Jipsa Joseph, Saurabhya Balan, death में दिव्या अजन्या टीपी करते हुए आपको दिख सकती है। गाइस ये रहेगा इनका पास का रिकॉर्ड, चाहो तो आपके अकॉर्डिंग यहाँ पे फिर से एक बार रिव्यू कर सकते हो। ये रहेगा फिलहाल मेरा टीम, जहाँ पे सजना हमारे कैप्टन है, वीसीए जेम्स कीर्ति, यहाँ पे एक और वाइस कैप्टन चॉइस है सुरेंद्रन अलीना। एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे क्लियर बता रहा हूँ, आप अगर ऐसे मैचेस खेलते हो ना, थ्री मेंबर्स खेलो दो टीम के साथ, उसमें क्या होता है कि जितना भी आपका इन्वेस्टमेंट होता है वो फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट इन्वेस्टमेंट होता है, या फिर आपको लगता है नहीं यार ये टीम थोड़ी सी ज़्यादा बेटर है और ये ज़्यादा बेटर चांसेस है इनका विनिंग का, तो इस एक टीम से सिक्सटी परसेंट इन्वेस्ट करो, दूसरा टीम से फोर्टी या फिर सेवेंटी थर्टी, तो इसमें क्या होता है कि लॉस होने के चांसेस बहुत रिड्यूस हो जाते हैं। अब अगर दोनों टीम में से एक भी टीम क्लिक हो गया तो थ्री मेम्बर्स में आपका एटलीस्ट निकल के आएगा फोर्टी परसेंट अराउंड प्रॉफिट, जो आई थिंक बहुत होता है कंपेयर टू सेविंग्स अकाउंट। यार ये बात तो समझोगे नहीं, ये तो बात अलग ही हो गया, ये छोड़ देते हैं। बट हाँ फोर्टी परसेंट प्रॉफिट अगर कंसिस्टेंटली होता है तो वो भी हमारे लिए सही होता है, क्योंकि हमारा अगर इसी एस के मैचेस देखोगे तो ऑलमोस्ट उसी आधार पे हम लोग बिलीव करते हैं और उसी के अकॉर्डिंग टीम बनाते हैं और सक्सेसफुल भी होते हैं ज़्यादातर टाइम में। अब होगा कि फैंटेसी हमेशा आप सक्सेसफुल रहोगे नहीं, बट अगर लॉजिक क्लियर रखोगे तो लॉन्ग रन पे जाके एटलीस्ट प्रॉफिट होना ना लाजमी है। नो डाउट दिन खराब चलता है तो थोड़ा सा ऑफ, जैसे कि मेरा फिलहाल एक्सचेंज ट्वेंटी टू के पिक्स थोड़ा सा ऑफ चल चल रहे हैं। मैं इवन एक्सेप्ट भी किया कि बात हाँ मेरे से सही कंसिस्टेंसी नहीं मिल रहा है, ऐसा नहीं कि विनिंग नहीं हो रहा है, एक हो रहा है एक लॉस हो रहा है एक हो रहा है, ऐसे नहीं चलेगा। एटलीस्ट तीन चार विनिंग के बाद एक लॉस होगा तो चलो ठीक है, क्योंकि प्रॉफिट तो होना चाहिए ना। चलो बाद में डिस्कस करेंगे, फिलहाल गाइस ये रहेगा अपडेट, नेक्स्ट मैचेस का अपडेट डेमो टीम वगैरह टेलीग्राम पे शेयर होते रहेगा, तो जुड़ जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। थैंक यू, मिलते हैं मैच टाइम पे।